Hello everyone, welcome to agriculture and GK. इस वीडियो के माध्यम से मैं अभिनय दीक्षित आज आप सभी लोगों से यूपीपीसीएस सम्मिलित राज्य कृषि सेवा परीक्षा 2021 का जो मेंस का एग्ज़ाम हुआ है food processing Officer का, उसके पेपर के बारे में डिस्कस करूंगा। दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर नए जुड़ रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि हमारे चैनल पर आपको यूपीपीसीएस की कंप्लीट तैयारी कराई जाती है। कंप्लीट तैयारी की वीडियोस, जॉब की अपडेट्स और क्वेश्चन पेपर प्रोवाइड किए जाते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और गूगल प्ले स्टोर से आप हमारा app agriculture and GK install कर सकते हैं, या आप हमारी वेबसाइट agriculture GK dot in पर जा सकते हैं। हमारे ऐप और वेबसाइट पर एग्रीकल्चर के कोर्सेस अवेलेबल हैं, जिन्हें आप चेक कर सकते हैं और आप परचेज कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। ये दोस्तों पेपर है मेंस एग्जाम का। पेपर आपका बाइलिंगुअल था और ये पेपर डिस्क्रिप्टिव आया था। पेपर में कुल टाइम था आपके पास तीन घंटे का, मैक्सिमम मार्क्स आपके दो सौ थे। सेक्शन ए की दोस्तों बात करते हैं। सेक्शन ए में जो क्वेश्चन नंबर एक है उसमें शॉर्ट नोट्स पूछे गए हैं। पांच क्वेश्चन हैं और एक ऑप्शन का, सॉरी, एक क्वेश्चन का आपका आठ मार्क्स रहेंगे, कुल आपके फोर्टी मार्क्स रहेंगे। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर एक का ए क्या है? Zero energy cool chambered J E C C, इस पर आपको शॉर्ट नोट्स लिखने हैं। दूसरा कौन सा है? Characteristics of good packaging material, इस पर आपको शॉर्ट नोट्स लिखने हैं। नेक्स्ट दोस्तों क्या है आपका? मैच्योरिटी इंडिसेस, इस पर आपको शॉर्ट नोट्स लिखने हैं। नेक्स्ट आपका है इंटरमीडिएट मॉइस्चर फूड, इस पर आपको शॉर्ट नोट्स लिखने हैं। नेक्स्ट आपका है कॉमन प्रिजर्वेटिव्स, इस पर आपको शॉर्ट नोट्स लिखने हैं। क्वेश्चन नंबर टू क्या है दोस्तों आपका? डिस्कस द फॉलोइंग। इसमें दोस्तों पहला क्या है? Write down the main post harvest disease of fruit and vegetable and give control measures. दूसरा दोस्तों क्या है? एग्रीकल्चरल एक्सपोर्ट जोन, तो इनके बारे में आपको डिस्कस करना है। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है? इसमें आपको जो है प्रिपरेशन मेथड्स के बारे में लिखना है और इसमें चार हेडिंग हैं और प्रत्येक के आपके टेन मार्क्स रहेंगे, कुल आपके फोर्टी मार्क्स रहेंगे। दोस्तों पहला आपका है टोमेटो सॉस, दूसरा आपका है मार्मालेड, तीसरा आपका है स्क्वाश, चौथा आपका है कैंडी। तो इनकी जो प्रिपरेशन मेथड है उसके बारे में आपको लिखना है। इसके बारे में प्रत्येक हेडिंग के आपके टेन मार्क्स रहेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर क्या था आपका? डिफरेंशिएट बिटवीन द फॉलोइंग। इसमें चार हेडिंग हैं और प्रत्येक हेडिंग के आपके दस मार्क्स रहेंगे, कुल आपके फोर्टी मार्क्स रहेंगे। पहली दोस्तों हेडिंग क्या है? Climacteric and non climacteric fruits, इसमें आपको डिफरेंशिएशन करना है।
दूसरा कौन सा है आपका? एरोबिक एंड एनारोबिक रेस्पायरेशन, इसके बारे में आपको लिखना है। तीसरा आपका है जैम एंड जेली, और चौथा आपका है hygroscopic and non hygroscopic foods, तो इनके बारे में आपको डिफ्रेंसिएशन करना है। अब दोस्तों बात करते हैं सेक्शन बी के बारे में। सेक्शन बी में जो पहला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, इसमें शॉर्ट नोट्स पूछे गए हैं। फाइव हेडिंग है, प्रत्येक हेडिंग के आपके एट मार्क्स रहेंगे, कुल आपके फोर्टी मार्क्स रहेंगे। पहला दोस्तों क्या है आपका पास्चराइजेशन, दूसरा आपका है कैनिंग, तीसरा आपका है प्रिपरेशन मेथड ऑफ कॉर्डियल, चौथा आपका है preparation of mango pickle by salt, और पांचवा आपका है psychochemical changes during sorry physiochemical changes during ripening of fruit, तो इनके बारे में आपको लिखना है। क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या था आपका? Describe in detail about the principle and method of food and vegetable preservation, इसके आपके फोर्टी मार्क्स रहेंगे। क्वेश्चन नंबर सेवन क्या था आपका? सेवन क्वेश्चन में आपका जो है explain about the vitamin available in the following, मतलब जो ये फ्रूट साइड में कौन कौन सी विटामिन होती है इसके बारे में आपको लिखना है। पांच हेडिंग है, प्रत्येक के आपके आठ मार्क्स रहेंगे, कुल आपके फोर्टी मार्क्स रहेंगे। पहला दोस्तों आपका है पपीता, दूसरा आपका है मैंगो, तीसरा आपका है एप्पल, चौथा आपका है गुआवा और पांचवा है टोमेटो। तो इनमें जो विटामिन होती है उसके बारे में आपको डिस्क्राइब करना है। क्वेश्चन नंबर एट क्या है आपका? Explain the following in detail. पांच हेडिंग है और प्रत्येक के आपके एट मार्क्स रहेंगे, कुल आपके फोर्टी मार्क्स रहेंगे। पहला आपका है फूड स्पॉइलेज, दूसरा आपका है food food standards in India, तीसरा आपका है पोस्ट डी डिहाइड्रेशन मैनेजमेंट, नेक्स्ट आपका है बायोसिंथेसिस ऑफ इथाइलिन, नेक्स्ट आपका है scope of food processing in India. तो इनके बारे में आपको लिखना था। तो दोस्तों ये था UPPCS food processing officer का मेंस एग्जाम का पेपर। उम्मीद करता हूँ आपके लिए हमारी ये वीडियो यूजफुल रही होगी। अगर आपको वीडियो यूजफुल लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much. God bless you all.